मेरा नाम पंकज सुबीर है, मैं हिंदी का एक लेखक हूं। मैं आज आपसे एक बहुत जरूरी बात करने आया हूं। आप देख रहे हैं इन दिनों चारों तरफ कोरोना वायरस या कोविड 19 का प्रकोप फैला हुआ है। ऐसे में हम सबकी जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई है कि हम स्वयं सुरक्षित रहें और अपने परिजनों को सुरक्षित रखें, अपनों को सुरक्षित रखें। सुरक्षित रहने और सुरक्षित रखने के लिए जो तीन सावधानियां सबसे ज्यादा जरूरी हैं उन्हीं की बात मैं करने आया हूं। पहली बात, बिना मास्क लगाए अपने घर से बाहर ना निकलें। जब भी बाहर निकलें तो मास्क पहनें, तीन लेयर वाला मास्क पहनें, नाक अच्छी तरह से ढकी हो, मुंह अच्छे से तरह से ढका हो, क्योंकि सारे डॉक्टर इस समय एक ही सुर में एक ही बात कह रहे हैं कि जब तक वैक्सीन नहीं आ जाता है तब तक मास्क ही हमारे लिए वैक्सीन है जो हमारी रक्षा करेगा। तो आपसे बहुत निवेदन है कि आप मास्क हमेशा पहने रखें। दूसरा, अपने हाथों को साबुन से 20 सेकंड तक धोते रहें। 20 सेकंड से कम ना धोएं हाथों को, ये ध्यान रखें, क्योंकि 20 सेकंड में ही कोरोना वायरस समाप्त होता है। और साबुन जहां उपलब्ध नहीं है वहां सैनिटाइजर से, अल्कोहल वाले सैनिटाइजर से अपने हाथों को धोएं। ये दूसरी बड़ी सावधानी है जो हमें संक्रमित होने से बचाएगी, हमारे परिजनों को संक्रमित होने से बचाएगी। तीसरी बड़ी सावधानी कि जब भी आप कहीं सार्वजनिक जगह पर खड़े हैं तो एक दूसरे के साथ 6-7 फीट की दूरी रखकर ही बात करें, उससे कम दूरी पर बात ना करें। ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। भीड़ में जाने से बचें, कोई भी ऐसी जगह ना जाएं जहां भीड़ हो रही है, और अगर किसी सार्वजनिक जगह पर आप चले गए हैं तो वहां एक दूसरे से कम से कम 7 फीट की, 6 फीट की दूरी रखकर ही बात करें। तो तीन सावधानियां हमारे लिए बहुत जरूरी हैं। मास्क हमेशा उसका उपयोग करें। दूसरा, हाथों को साबुन से धोएं 20 सेकंड तक या सैनिटाइजर करें। और तीसरी बात, आप कम से कम 6-7 फीट की दूरी रखकर एक दूसरे से बात करें। आशा है आप इनका पालन करेंगे। नमस्कार।